आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखर अच्छे लोगों के साथ हमेशा बुरा ही क्यों होता है जिसका वर्णन भगवत गीता में भगवान कृष्ण ने विस्तार से किया है तो चलिए बिना किसी देरी के आज के वीडियो शुरू करते हैं नमस्कायर मित्रो सुवागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर धर्म गरंतों में भगवत गीता एक ऐसा धर्म गरंत है जसमें मनुष्य के मन में उठने वाले हर प्रश्न का हल विस्तार से बताया गया है भगवत गीता में वर्णित कथा के अनुसार अरजुन के मन मे जब भी कोई दुविदा उत्पन होती थी वो उसके समाधान के लिए शिरिक्रिष्ण के पास पहुंचाते थे एक दिन की बात है अर्जुन भगवान शिरिक्रिष्ण के पास आए और उनसे बोले हे वासुदेव मुझे एक दुविदा ने घेर रखा है और इसका समाधान आ हमेशा बुरा ही क्यों होता है जबकि बुरे लोग हमेशा खुशाल दिखते हैं अर्जुन के मुख से ऐसी बाते सुनकर शिरिक्रिष्ण मुस्कुराते हुए बोले पार्थ मनुष्य जैसा देखता है या फिर महसूस करता है वास्तम में वैसा कुछ नहीं होता बलकि अज तुमें एक कथा सुनाता हूँ जिसे जानने के बाद तुम समझ जाओगे कि हर एक प्राणी को उसके कर्म के हिसाब से ही फल मिलता है अर्थात जो बुरा कर्म करता है उसे बुरा फल मिलता है और जो अच्छा कर्म करता है उसे अच्छा फल मिलता है क्योंकि अच्छे कर्म और बुरे कर्म तो मनुश्य पर निर्भर करते हैं प्रकृती प्रतियक को अपनी रहत चुनने का एक मौका देती है और इसका फैसला करना कि वो किस रहा पर चलना चाहता है ये व्यक्ति विशेश की इच्छा पर निर्भर करता है फिर कथा सुनाते हुए शिरक्रिष्न बोलते हैं, बहुत समय पहले की बात है, एक नगर में दो पुरुष रहा करते थे, उन में से एक पुरुष व्यापारी था, जिसके लिए अपने जीवन में धर्म और निती की बहुत महत होता थी, वो पूजा पाट और भगवान की भक चना किया करता था, वहीं दूसरी और उसी नगर का दूसरा पुरुष पहले वाले से बिलकुल ही विपरीट था, वो प्रति दिन मंदर तो जाया करता था, लेकिन पूजा पाट के उद्देशे से नहीं, बलकि मंदर के बाहर से चपल और धन चुराने के लिए, उसे दान, धरम, न्याए, निती, किसी से भी कुछ लेना देना ही नहीं था, इतना ही नहीं वो मंदर जाकर वहाँ चोरी किया करता था, इस तरह समय बीटता गया, और एक दिन उस नगर में जोरों से बारिश हो रही थी, जिसकी वज़ा से उस दिन नगर के मंदर में पंडित के जाता है, मंदर पहुचकर उस व्यक्ति ने पंडित से नजर बचाते हुए मंदर में मौझूद सारे धन और जेवराच चुरा लिए, और बड़ी प्रसंता से वहां से निकल गया, उसी समय धर्मकर्म में विश्वास करने वाला व्यापारी भी मंदर पहुचा, और भगव को ही चोर समझ बैठते हैं, और उसे अपमानित करने लगते हैं, ये देखकर वो भला व्यक्ति हैरान हो जाता है, उसे समझ नहीं आ रहा होता है कि उसके साथ आकिर ये हो क्या रहा है, फिर वह किसी तरह लोगों से बचता हुआ उस मंदर से निकल जाता है, लेकिन दुरभ व्यक्ति से होती है, जिसने मंदर का धन चोरी किया था, पर जूमता नाचता हुआ और जोरो जोरो से बोलता हुआ वो जा रहा था कि आज तो मेरी किसमती चमक गई, एक साथ वो भी इतना सारा धन मिल गया, जो व्यपारी ने उस दुष्ट आदमी की ये बाते सुनी, तो बहुत ही हैरानी हुई, और वो बहुत जादा क्रोदित हो गया, उसने अपने घर जाते ही भगवान की सारी तस्वीरे निकाल कर फेंक दी, और भगवान से नराज होते हुए, अपना जीवन व्यतीत करने लगा, कुछ समय पस्चाद दोनों ही व्यक्तियों की मिलती हो जात जिसके बदले मुझे जीवन भर सिर्फ अपमान और दर्द ही मिला, और इस अधर्म करने वाले पापी व्यक्ति को नोटों से भरी पोटली आखिर क्यों, इस पर यमराज ने उस व्यापारी को बताया, कि पुत्र तुम गलस सोच रहे हो, जिस दिन तुम्हें गाड़ी से टकल लगी, वास्तम में उस दिन तुम्हारी जीवन का आखरी दिन था, लेकिन तुम्हारी किये गए अच्छे कर्मों के कारण ही तुम्हारी मिर्तियू, एक छोटी सी चोट में परिवर्तित हो गई, और इस दुष्ट व्यक्ति के बारे में अगर आप जानना चाहते हो, तो पुत्र दरसल इसके भागे में राज्य योग था, जो कि उसके दुष्ट कर्म और अधर्म के कारण एक छोटे से धन की पोटली में परिवर्तित हो गया, शिरिकृष्ण अर्जुन को ये खथा सुनाने की बात कहते हैं, पार्त, क्या तुम्हें तुम्हारे प्रश्न क का उत्तर मिल गया, ऐसा सोचना कि भागवान लोगों के अच्छे कर्मों को नजर अंदास कर रहे हैं, ये बिल्कुल भी सत्य नहीं है, भागवान हमें क्या किस रूप में दे रहा है, ये मनिश्य की समझ में नहीं आता, लेकिन अगर आप अच्छे कर्म करते हैं, तो आपको उसका पता नहीं चलता, इसलिए मित्रों मनिश्य को चाहिए कि वो हमेशा अपने जीवन में अच्छे कर्म करता रहे, क्योंकि शिरकृष ने गीता में भी बताया है कि किसी के द्वारा किया गया कर्म बेकार नहीं जाता, भले ही कर्म अच्छा हो या फिर बुरा, तो मित्रों आशा करता हूँ कि आप भी आज से इस कथा का अनुसरन करेंगे, विलाल आज की ये कथा यहीं समाप्त होती है, अगर आपको हमारी ये कथा पसंद आई हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा और लाइक करिएगा, साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे है, तो ऐसे ही पौराडिक और अध्यात्मिक कथाओं के लिए इसे अभी सब्सक्राइब कर ले, और हमारी आज की ये वीडियो कैसी लगी हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताए, जै श्रीकरिश्ना